सिबनी बालगहाट लोगसभा की भाचपा प्रत्याशी भारती पारधी ने सिबनी पहुँचकर पाइटी के पदादिकारियों और कारिकरताओं से भेंट की। भारती पारधी अपना नामांकन दाखिल कर भाचपा कारेले सिबनी में पहुँची और कारेकरताओं के साथ भेंट करते हुए आगामी चुनाओं के लिए रणनीती बनाई उन्होंने कहा कि पाइटी की जीत ही देश की जीत है उन्होंने कहा कि सभी कारिकरताओं को एक जुट होकर सिबनी लोग सभाचेतर में विजय का रिकॉर्ड बनाना है उन्होंने कारिकर्ताओं से अपील करते हुए कहा कि मोधी सरकार का एक बार फिर देश के विकास के लिए बहुत महतपून योगदान हुगा इसलिए हम सभी को एक जुट होकर मोधी सरकार बनाने के लिए भाजपा को हर बूत पर विज़ई बनाना है इस मौके पर उन्होंने कहा कि बेश सिवनी के विकास में भी कोई कसर नहीं छोड़ेंगी सिवनी भाजपा कारेले में जिलाव पाध्यक्ष संतोष अगरवाल सहित भाजपा के तमान कारेकरता मुझूद रहे भारती जन्ता पार्टी ने मुझे लोगसभा का प्रत्याशक बनाया है मैं निशित तोर पर आपकी कसोटी पे खड़े होतरने का प्रयास करूँगी और सिवनी के विकास के लिए जिस तरी से कि हमारे पूर सांसोद ने जो कार किया है क्योंकि यदि गर देखा जाए तो स्वनीम एक विकास के और हमारे मोदी जी का भी कहना है कि विक्सित भारत और स्वनीम भारत की कल्पना तो उस विक्सित भारत और स्वनीम भारत की कल्पना में हमको अपने लोगसभाद छेत्र सिवनी वालागाट को जोड़ना है तो विकास के मुद्धो को लेकर हम जनता के पास जा रहा है और सिवनी की जनता की मांग है विकास के छेत्र में उसको हम पूरा करने का प्रयास करेंगे सिवनी उद्धोगों की तरफ अग्रसर है लेकिन फिर भी जो कसर बज़ गई है हम हमारे पूर सांसद और वरिष्ट निताओं के साथ में और सिवनी के ही व्यापारी उद्धोग प्रतियों के साथ में बैठ कर हम क्या अच्छा सिवनी के लिए कर सकते हैं यह मैं करने का प्रयास करूंगी